Hello friend, welcome to my channel. गले का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई साढ़े सात इंच है और चौड़ाई ग्यारह इंच है। बीच में से बकरम को फोल्ड करके हम ढाई इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे। ढाई इंच की चौड़ाई पे टिक लगाने के बाद गले की लंबाई हम साढ़े पाँच इंच लेंगे और स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को लाइन अप कर लेंगे। ये देखिए, दोनों साइड से हमने ऐसे लाइन अप कर लिया है। अब यहाँ कोने की साइड में हम हल्का सा गोल शेप में लाइन अप करेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें एक एक इंच की चौड़ाई नापकर ऐसे टिक लगानी है और इस टिक को लाइन अप कर लेना है। तो ये देखिए, हमने टिक को लाइन अप कर लिया है। इस लाइन के थोड़ी सी दूरी पे एक और लाइन को ऐसे लाइन अप कर लेंगे। अब हमें डिज़ाइन बनाने के लिए गोल शेप में ढक्कन या चूड़ी लेना है। लाइन के अंदर हम चूड़ी को ऐसे लगाएँगे और इसे लाइन अप कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी हाफ गोल शेप में लाइन अप कर लेना है डिज़ाइन को। अब हम इसकी कटिंग करेंगे, पहले इस लाइन को कट कर लेंगे। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हम यहाँ से कटिंग करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने डिज़ाइन की कटिंग कर ली है। इसे इस्त्री की सहायता से हम कपड़े पे चिपका देंगे। किनारे के साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हमें सूट का कपड़ा लेना है। तो ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े में गले की डिज़ाइन को यहाँ पर लगाएंगे और इसके बीच में सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हमें धागे को कट कर लेना है। धागे को कट करने के बाद जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हम यहाँ से सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय हल्का हल्का डिज़ाइन को घुमाते रहें, जिससे आपके डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। तो ये देखिए, डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद सिलाई के हल्के से बगल में हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। ध्यान रहे आपकी सिलाई कट ना हो।
एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन के कोने की साइड में हल्का हल्का कपड़े को कट करना है। कोने की साइड में कपड़े को कट करने के बाद अब हम इसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। तो ये देखिए, फिंगर की मदद से हमें डिज़ाइन को सीधा कर लेना है। डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इसे इस्त्री कर लेंगे, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। डिज़ाइन को इस्त्री करने के बाद यहाँ से हमें डिज़ाइन में से हल्का सा एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। ये देखिए, यहाँ से कट करेंगे ऐसे। आगे की साइड से डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आई है। अब हमें एक बकरम लेना है। बकरम को हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक इंच की लंबाई पे टिक लगाएंगे। साढ़े चार इंच की चौड़ाई पे हम ऐसे लाइन अप करेंगे। ये देखिए, साढ़े चार इंच की चौड़ाई पे लाइन अप करना है। फिर साढ़े पाँच इंच की लंबाई पे टिक लगानी है और स्केल की सहायता से स्टिक को हमें तिरछी में ऐसे लाइन अप कर लेना है। थोड़ी सी दूरी पे एक और लाइन को लाइन अप कर लेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें बकरम को कट कर लेना है। तो ये देखिए, इस तरीके से हमने बकरम के ऊपर इस डिज़ाइन की कटिंग कर ली है। अब हम इसे इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका लेंगे और किनारे की साइड से कपड़े को फोल्ड करके सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें सूट का कपड़ा लेना है। ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े में हम गले की डिज़ाइन को यहाँ पर लगाएंगे। यहाँ पर डिज़ाइन को लगाकर हमें डिज़ाइन को पिन अप कर लेना है अच्छे से। डिज़ाइन को पिन अप करने के बाद अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हम यहाँ से सिलाई चलाएंगे। तो ये देखिए, हमने डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला ली है। अब हम धागे को कट करेंगे और डिज़ाइन में से पिन को निकाल लेंगे। डिज़ाइन के बीच में से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब हम डिज़ाइन को फोल्ड करेंगे और इसे सीधा करेंगे।
ये देखिए, ऐसे आपको डिज़ाइन को सीधा करना है। डिज़ाइन को सीधा करने के बाद हम इसे अच्छे से इस्त्री कर लेंगे। आगे की साइड से डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आई है। अब हमें डिज़ाइन बनाने के लिए ढेर सारे लंबे लंबे कपड़े की कटिंग कर लेनी है। इसकी लंबाई आठ इंच है और चौड़ाई हमने साढ़े चार इंच ली है। हमें एक कागज़ लेना है। कागज़ की लंबाई हमने साढ़े सात इंच और चौड़ाई साढ़े नौ इंच ली है। कागज़ के ऊपर हम कपड़े को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेंगे। धागे को यहाँ से कट करेंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी पे एक के ऊपर एक कपड़े को ऐसे लगाकर हमें सिलाई चला लेनी है। पूरे कागज़ के ऊपर हम कपड़े को ऐसे लगाकर सिलाई कर लेंगे। अब हमें इस डिज़ाइन को गले के डिज़ाइन में ज्वाइंट करना है। तो ये देखिए, दोनों डिज़ाइन को हम यहाँ पर ऐसे ज्वाइंट करेंगे। इसे अच्छे से हमें परफेक्ट शेप में ऐसे बैठा लेना है। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। डिज़ाइन के पीछे के साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब हमें शर्ट का बटन लेना है। शर्ट के बटन को हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे और धागे की मदद से कपड़े को अच्छे से लॉक कर लेंगे। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। अब हमें सुई धागा की मदद से डिज़ाइन के बीच बीच में बटन को लगा देना है और यहाँ नीचे की साइड में हम ऐसे मोती को लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा neck design बन के कंप्लीट हो गया है। आपको डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए।